Welcome back. आज हम लोग Ghatna Chakra Geography चैप्टर थर्ड को देखेंगे। सो लेट्स बिगिन और हमारा टॉपिक है भारत एवं कर्क रेखा। विषुवत रेखा के उत्तर में स्थित 23 डिग्री 30 मिनट उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहा जाता है। कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिनमें गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा और मिजोरम है। सूर्य के उत्तरायण भूमध्य रेखा के उत्तर होने के बाद से ही उत्तरी गोलार्ध में दिनों की अवधि बढ़ती जाती है। 21 जून को सूर्य उत्तरायण स्थिति के सर्वोच्च बिंदु पर होता है। जून माह में कर्क रेखा के उत्तर जाने पर दिनों की अवधि बढ़ने लगती है। माही नदी कर्क रेखा को दो बार पार करती है। महत्वपूर्ण भारतीय नगरों की अक्षांश स्थिति। अगरतला तेईस डिग्री पचास मिनट, गांधीनगर तेईस डिग्री उन्नीस मिनट, जबलपुर तेईस डिग्री ग्यारह मिनट, उज्जैन तेईस डिग्री नौ मिनट, कोलकाता बाईस डिग्री तीस मिनट, नागपुर इक्कीस डिग्री नौ मिनट, अहमदाबाद तेईस डिग्री दो मिनट, वाराणसी पच्चीस डिग्री अट्ठारह मिनट, भोपाल तेईस डिग्री पच्चीस मिनट। आइए क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? ऑप्शन बी बिहार झारखंड। ये प्रश्न 1990 का है, तभी झारखंड बिहार का हिस्सा था। कर्क रेखा पर पड़ने वाले भारत के राज्य आठ हैं, जिन जो है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है। अतः वर्तमान में उपर्युक्त दिए गए विकल्प में कोई भी सही नहीं है, किंतु प्रश्न काल में झारखंड बिहार का ही भाग था, अतः तत्कालीन परिस्थितियों में विकल्प भी सही उत्तर था। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए सही होगा, गुजरात, छत्तीसगढ़ और झारखंड।
तीसरा क्वेश्चन है, कर्क रेखा गुजरती है। ऑप्शन डी, इन सभी से, मध्य प्रदेश से, त्रिपुरा से और मिजोरम से भी। क्वेश्चन नंबर चार, कितने भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? आठ भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। ऑप्शन बी सही है। भारत का एक राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है वह है झारखंड। ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? ऑप्शन सी मणिपुर से नहीं गुजरती है और बाकी त्रिपुरा, छत्तीसगढ़ और मिजोरम से गुजरती है। क्वेश्चन नंबर सात, निम, निम्नांकित नगरों में कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? ऑप्शन बी गांधीनगर सही है। विकल्प में दिए गए भारतीय नगरों की अक्षांशीय स्थिति निम्न अनुसार है। अगरतला का अक्षांशीय विस्तार है तेईस डिग्री पचास मिनट उत्तर, अंतर स्थिति है माइनस बीस मिनट। गांधीनगर का है तेईस डिग्री उन्नीस मिनट उत्तर, अंतर स्थिति ग्यारह मिनट है। जबलपुर तेईस डिग्री ग्यारह मिनट उत्तर, अंतर स्थिति उन्नीस मिनट है। उज्जैन का तेईस डिग्री नौ मिनट उत्तर है और अंतर स्थिति इक्कीस मिनट है। दूरी के अनुसार उपयुक्त में कर्क रेखा से सबसे कम अक्षांशीय अंतर गांधीनगर का है, अतः गांधीनगर कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट होगा। क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न नगरों में कौन सा कर्क रेखा के निकट है? ऑप्शन बी कोलकाता सही है। उपर्युक्त प्रश्न में दिए गए नगरों से कर्क रेखा के परिप्रेक्ष्य में अक्षांशीय स्थितियां इस प्रकार हैं। दिल्ली 28 डिग्री 25 मिनट से 28 डिग्री तिरपन मिनट उत्तर, कोलकाता 22 डिग्री 30 मिनट उत्तर, जोधपुर 26 डिग्री से 27 डिग्री सैंतीस मिनट उत्तर, नागपुर 21 डिग्री 9 मिनट उत्तर। कर्क रेखा का वास्तविक अक्षांश विषुवत रेखा के उत्तर में 23 डिग्री 30 मिनट है। अतः उपर्युक्त में कर्क रेखा से निकटतम नगर कोलकाता है। हमारा क्वेश्चन नेक्स्ट है, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करता है? ऑप्शन डी तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तर। तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करता है। इसे कर्क रेखा भी कहते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? ऑप्शन बी हमारा सही है, मणिपुर। मणिपुर कर्क रेखा के उत्तर में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जून माह में निम्न स्थान में से कहाँ पर दिन की अवधि अधिकतम होगी? हमारा ऑप्शन डी सही होगा, दिल्ली। सूर्य के उत्तरायण भूमध्य रेखा के उत्तर होने के बाद से ही उत्तरी गोलार्ध में दिनों की अवधि बढ़ती जाती है। 21 जून को सूर्य उत्तरायण स्थिति के सर्वोच्च बिंदु पर होता है। इस माह में कर्क रेखा से उत्तर जाने पर दिन की अवधि बढ़ने लगती है। दिल्ली की स्थिति उपर्युक्त विकल्प में सबसे ऊपर है, अतः यहाँ दिन की अवधि अधिकतम होगी। निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे निकटस्थ है? ऑप्शन ए जबलपुर सही होगा। विकल्प में दिए गए शहरों की अक्षांश स्थिति इस प्रकार है। जबलपुर तेईस डिग्री ग्यारह मिनट उत्तर, अहमदाबाद तेईस डिग्री दो मिनट उत्तर, उज्जैन तेईस डिग्री नौ मिनट उत्तर, वाराणसी पच्चीस डिग्री अठारह मिनट उत्तर। उपरोक्त शहरों की अक्षांश स्थिति के अनुसार कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट का शहर जबलपुर होगा, क्योंकि जबलपुर के अक्षांश एवं कर्क रेखा मध्य अक्षांशीय अंतर सबसे कम है। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित भारत की नदियों में कौन कर्क रेखा को दो बार काटती है? ऑप्शन ए माही नदी। माही नदी कर्क रेखा को दो बार पार करती है। यह मध्य प्रदेश से उद्गमित होकर राजस्थान, गुजरात में प्रवाहित होते हुए खंभात की खाड़ी में गिरती है। Thank you. Please like, share and subscribe.